हाँ जी दोस्तों तो भारत के एक कदम से भारत के दुश्मन देशों समेत पूरी दुनिया के अंदर खलबली मच गई है। दरअसल आप सभी को बता दूं कि अभी एक मिथ चल रहा है, जिसमें पूरी दुनिया में कुछ एक्सपर्टों का कहना है कि भारत दस हजार से बारह हजार किलोमीटर मार्क करने वाली अग्नि सिक्स मिसाइल को चोरी छिपे डेवलप्ड कर रहा है। अब इसको लेकर भारत की तरफ़ से कोई ऑफिशियल कंफर्मेशन तो नहीं की गई है, परंतु हमारे डीआरडीओ की तरफ़ से करीब सत्तर टन वजनी किसी बड़ी मिसाइल का कनेक्टर का अनावरण किया गया था, जिसकी फ़ोटो अभी हाल ही में वायरल हुई थी। अब इसके बाद पाकिस्तान के एक डिफेंस एक्सपर्ट हैं, जो कि इस्लामाबाद पॉलिसी इंस्टीट्यूट रिसर्च के एक फेलो हैं, जिनका नाम तंजीला खलील है। उन्होंने पूरी दुनिया को चेताते हुए कहा है कि भारत जिस प्रकार से अग्नि सिक्स नामक मिसाइल को डेवलप कर रहा है, ये केवल चीन और पाकिस्तान के लिए ही बड़ा खतरा नहीं, बल्कि एक वैश्विक चुनौती बनने वाला है। यानी कि यहाँ पर पाकिस्तान के डिफेंस एक्सपर्ट भारत की मिसाइल को लेकर झल गए हैं। और इससे पहले चीन के संयुक्त राष्ट्र में जो स्थायी प्रतिनिधि थे, उन्होंने भी भारत के परमाणु मिसाइल कार्यक्रम को लेकर संयुक्त राष्ट्र में कुछ इसी प्रकार का बयान दिया था कि भारत को इस प्रकार के विनाशकारी मिसाइल का परीक्षण नहीं करना चाहिए। हालाँकि भारत ने अभी तक दुनिया को यह नहीं बताया है कि भारत अग्नि सिक्स नाम की कोई मिसाइल बना रहा है, परंतु भारत के इस मिसाइल के आने से पहले ही पाकिस्तानी एक्सपर्ट और चीन के लोग चिल्लाने लगे हैं कि भारत कोई महाविनाशकारी मिसाइल का निर्माण करने में लगा हुआ है। और अब की बार पाकिस्तानी डिफेंस एक्सपर्ट ही यूरोप और पूरी दुनिया का ध्यान भारत के ऊपर खींचना चाहते हैं, ताकि यूरोप वाले अपने लिए इस मिसाइल को खतरा समझें और भारत पर रोक लगाई जा सके। फ़िलहाल में आप सभी को क्या लगता है और क्या भारत को अपनी आत्मरक्षा मज़बूत करने के लिए इस प्रकार के ताकतवर मिसाइल बनाने चाहिए, कमेंट में ज़रूर बताएँ। वहीं दूसरी खबर भारत और मालदीव के बीच में चल रही विवाद को लेकर है। दरअसल मालदीव की जो नई सरकार है उसको भारत के साथ पंगा लेना बहुत ही भारी पड़ चुका है, क्योंकि एक तो पूरा भारत और भारत के लोग मालदीव की नई सरकार पर भड़क चुके हैं और वहीं पर अब अमेरिका और पश्चिमी देश भी मालदीव के पीछे नहा धोकर पड़ चुके हैं, जिससे मालदीव को अब लेने के देने पड़ने वाले हैं। दरअसल मालदीव के पास ही अमेरिका का एक सैन्य अड्डा है और यदि मालदीव के राष्ट्रपति चीन से ज़्यादा करीबी बढ़ाएँगे तो इससे अमेरिका को काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होगी, क्योंकि चीन मालदीव के अंदर अपना सैन्य अड्डा या खुफिया देश भी बना सकता है। और बस अब इसी कारण की वजह से यूरोप वाले भी मालदीव की नई सरकार के विरोध पर उतर आए हैं। दरअसल यूरोपीय यूनियन की तरफ़ से एक रिपोर्ट पब्लिश की गई है कि मालदीव के अंदर हुए इलेक्शन को लेकर, जिसमें इन्होंने साफ़ कहा है कि मालदीव के राष्ट्रपति ने चुनाव जीतने के लिए भारत के खिलाफ दुष्प्रचार किया था। यानी कि बात साफ़ है कि अब जो मालदीव के नए राष्ट्रपति चीन का दौरा कर रहे हैं, जिस वजह से ये अमेरिका और यूरोप के देशों के नज़र में आ चुके हैं। फ़िलहाल आप सभी को क्या लगता है कि चीन की दोस्ती जो इन पर भारी पड़ रही है वो इनके साथ सही हुआ या फिर गलत, कमेंट में ज़रूर बताएँ। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।